Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं हमारी first case study of 12th class. Yes, देखिए Case Studies बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं when it comes to 12th class. Reason being, आप उठा लीजिए पुराने ईयर्स के कोई भी question paper and you will see normal question इतने नहीं पूछे गए हैं जितने Case Studies पूछे गए हैं। इवन एक एक नंबर वाले जो क्वेश्चन है ना उसमें भी Case Studies पूछी हुई हैं। तो इतना मान के चलेगा मेरा ये सजेशन कि Case Studies को इस लेवल पे तो आप इग्नोर कर ही नहीं सकते हैं। So you will have to understand Case Studies कैसे सॉल्व होती हैं and you will have to understand Case Studies का आंसर कैसे लिखा जाता है, ताकि आप इसमें तो मैक्सिमम मार्क्स गेन करें। वैसे मैं आपको एक चीज़ बताऊं, Case Studies चाहे आपको कितनी मर्जी डिफिकल्ट लगे, लेकिन ये बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती हैं। रीज़न बीइंग, नॉर्मल क्वेश्चन पूछा है आपसे, write differences between this and that, ठीक है। ऐसे में आप कितना मर्जी अच्छा आंसर लिख लो, सामने वाले के पास पूरी पार होती है ये 4 के 3 नंबर दे दो। लेकिन when it come to, comes to Case Studies, ये पूछते हैं कुछ क्वेश्चंस। आपने अगर उनके क्वेश्चन सही वे में अटेम्प्ट कर दिए, सही से लिख दिए, तो उसमें आपने किस तरीके से क्या लिखा है, कितना लिखा है, वो ड-, वो सब मैटर नहीं करता। इनको इनके क्वेश्चन का आंसर मिल गया जो कि स्ट्रेट अवे हो सकता है, दो नो, you know like phrases में भी हो सकता है, तो उतने में भी वो खुश हो जाएंगे और आपको फुल मार्क्स दे देंगे। तो Case Studies स्कोरिंग होने के साथ साथ ईजी भी होती हैं अगर आप उन्हें ढंग से समझें तो। आइए देखते हैं ये केस स्टडी क्या बोलती है। ये बोलती है during festival season ABC Limited received a new order of 10,000 mobile phones. मतलब फेस्टिवल सीजन था, फेस्टिवल सीजन पे हर कोई क्या करता है, शॉपिंग बहुत दिल खोल के करता है। नई चीज़ें चाहिए खरीद लो, नए कपड़े चाहिए खरीद लो, नए टॉयज चाहिए खरीद लो, ऐसा होता है। तो फेस्टिवल सीजन था और एबीसी लिमिटेड को ना एक ऑर्डर मिला 10,000 मोबाइल फोन्स का, to be delivered in 10 days. लेकिन एक कंडीशन थी कि भैया आपको ये 10,000 मोबाइल फोन्स 10 दिन के अंदर अंदर डिलीवर करने हैं। मतलब 10,000 मोबाइल फोन्स 10 दिन के अंदर अंदर, मतलब एक दिन में दस एक हज़ार रुपये आपको मोबाइल फ़ोन बनाने पड़ेंगे। Failing which the contract will be null and void. अगर आपने 10 दिन में ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं किया तो ये क्या हो जाएगा, null and, null and void declare हो जाएगा। नल एंड वॉइड का मतलब होता है कि इस कॉन्ट्रैक्ट की कोई वैलिडिटी नहीं रहेगी। ऐसे में to complete this production manager planned to outsource the production so that order can be delivered on time. ये बोलते हैं कि प्रोडक्शन मैनेजर को कहीं ना कहीं समझ में आ गया था कि भैया अपने एंटरप्राइज की उतनी है नहीं कि एक दिन में एक द-, एक हज़ार रुपये वो बना, एक हज़ार, अ, मोबाइल फोन्स बना लेंगे। तो उसने क्या किया, आउटसोर्स करने की कोशिश की। उसने बोला किसी बाहरी इंसान से बनवा लेते हैं हम, बट आउटसोर्स करने में जा रही थी एक प्रॉब्लम। ये बोलते हैं the outsourcing resulted in increase in cost by 30%। मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, एक एंटरप्राइज है, उसको एक कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है दस हजार फोन्स का, जो कि दस दिन के अंदर अंदर डिलीवर करने हैं। लेकिन क्योंकि इसको लग रहा है यहाँ के प्रोडक्शन मैनेजर को कि अगर हमने दस हज़ार मतलब दस हज़ार फ़ोन्स नहीं डिलीवर करे तो कॉन्ट्रैक्ट तो क्या हो जाएगा, नल एंड वॉइड हो जाएगा, और मुझे अंदाज़ा लग नहीं रहा कि हमारी प्रोडक्शन इतनी फास्ट है, तो बेटर हम क्या करते हैं, इसे आउटसोर्स कर देते हैं। आउटसोर्स का मतलब होता है बाहर वालों से काम करवाना, मतलब आप खुद ना करके किसी बाहर वाले से कराते हैं। लेकिन उस आउटसोर्स से फ़र्क ये पड़ रहा है कि कॉस्ट थर्टी परसेंट अबव जा रही है, मतलब कॉस्ट में बढ़ावा हो रहा है। जब कॉस्ट में बढ़ाई होती है तो that means आपका प्रॉफिट कम हो रहा है। अब इसी पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं। कुछ क्वेश्चन ये हैं, do you think the production manager perform duties effectively and efficiently? आपको क्या लगता है कि प्रोडक्शन मैनेजर ने अपनी ड्यूटीज इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली की है? अब देखिए Case Studies कैसे सॉल्व होती हैं। Case Studies ऐसे सॉल्व होती हैं कि यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी वो कॉन्सेप्ट याद करनी होगी जो आपने इफेक्टिवली और एफिशिएंटली में पढ़ी होगी। क्या थी वो concept? Let me remind you people. Effectively का मतलब था टाइमली वो टास्क कंप्लीट करना, और एफिशिएंटली का मतलब था ना सिर्फ टाइमली कंप्लीट करना बल्कि सबसे कम कॉस्ट में करना, मतलब कम इनपुट से ज्यादा आउटपुट डिराइव करना। अब आप एक बार ध्यान लगा के सोचो, क्या इस केस स्टडी में प्रोडक्शन मैनेजर ने टाइमली टास्क कंप्लीट किया? बिल्कुल किया, क्योंकि उसने आउटसोर्स कर दिया था। तो हम इमेजिन करें, मतलब ऐसा लिखा नहीं हुआ कहीं स्पेसिफिकली, लेकिन इतना आपको डीम्ड मानना पड़ेगा, इतना आपको प्रिज्यूम करना पड़ेगा कि टास्क कंप्लीट हो गया था क्योंकि आउटसोर्स किया हुआ था आपने। लेकिन मतलब इफेक्टिवली तो हो गई, क्योंकि इफेक्टिवली का मतलब क्या होता है, टाइमली कंप्लीट करना, टाइमली कंप्लीट हो गई है। लेकिन आप सोच के देखिए, क्या एफिशिएंटली हुआ है? तीस परसेंट एक्स्ट्रा कॉस्ट लगी है, मतलब मिनिमम कॉस्ट नहीं है, बहुत ज्यादा बढ़ गई है। ऐसे सिनेरियो में कैन यू से एफिशिएंटली हुआ है? नहीं हुआ है। तो इफेक्टिवली हुआ है लेकिन एफिशिएंटली नहीं हुआ है, क्योंकि आपने कॉस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है। सेकेंड क्वेश्चन वो बोलते हैं कि give two points of difference between effective and efficient. इसमें एज सच केस स्टडी का कोई रोल नहीं है, नॉर्मल क्वेश्चन है कि भैया इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी में डिफरेंस बताइए। तो डिफरेंस यही होता है, एक सिर्फ टाइम पे फोकस करता है, whereas efficiency time as well as cost पे भी फोकस करती है। इट वांट कि कॉस्ट भी क्या हो, सबसे कम हो। ऑब्जेक्टिव क्या होता है इसका, एंड रिजल्ट अचीव करना है विद इन द टाइम स्टेटेड। इसका वो होता है कि कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस करनी है, मतलब कॉस्ट कम से कम रखनी है। तो फर्स्ट का आंसर है इफेक्टिव बट नॉट एफिशिएंट। और डिफरेंसेस में हमने जो डिफरेंसेस पढ़े हैं चैप्टर में, जिसका वीडियो लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो आप देख सकते हैं, दोनों के डिफरेंसेस उसमें दिए हुए हैं बहुत अच्छी तरह से। तो इस तरह से होगी हमारी ये case study solve. I hope आपसे ये केस स्टडी बन जाए, क्योंकि ये बहुत सिंपल है, इससे ज़्यादा भी इंटेंस Case Studies आ सकती हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे कुछ Case Studies जो कि इसी चैप्टर से रिलेट करती होगी, ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए कि Case Studies को कैसे सॉल्व किया जाता है। So stay tuned for that, because next भी हमारा केस स्टडी आने वाला है। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम से जाके आप नोट्स ले लीजिए, और अगर आपको चाहिए कोई डाउट का सोल्यूशन तो आप वो कमेंट सेक्शन में लिख के हमें बता दीजिए। Thank you. Hello everyone, welcome back to our case study series. आपके सामने ये है हमारा केस स्टडी क्वेश्चन नंबर 2, जो कि क्वेश्चन पेपर में पूछा जा सकता है। क्योंकि देखिए मैन्युफैक्चर मतलब जो हमारा मैनेजमेंट फर्स्ट चैप्टर है ना, उसमें दो तीन कॉन्सेप्ट्स हैं जहाँ से Case Studies उठाई जा सकती है। पिछली वाली केस स्टडी भी उसी पर्टिकुलर टॉपिक से उठाई थी और ये वाली भी कहीं ना कहीं उसी से ही उठाई है। ये कॉन्सेप्ट है इफेक्टिव और एफिशिएंट के बीच का। यहाँ एक केस स्टडी दी हुई है जिसमें वो बात कर रहे हैं ABC limited, a garment manufacturing company की। ये क्या है, इन्होंने एक टारगेट सेट किया है अपने वर्कर्स के लिए। इन्होंने बोला है सबको कि हर मंथ हमें आपसे 100 गारमेंट्स चाहिए और हर गारमेंट की एस्टिमेटेड कॉस्ट होनी चाहिए 200। मतलब 100 गारमेंट्स चाहिए और 200 उनकी क्या होनी चाहिए, कॉस्ट होनी चाहिए, उससे ऊपर नीचे मत जाना। मोहन, इनका एक एम्प्लॉय है जिसका नाम है मोहन। मोहन ने डबल शिफ्ट की और उसने कितने गारमेंट्स बनाए, 150 गारमेंट्स बनाए। बनाने कितने थे, मिनिमम 100 बनाने थे। मतलब ऐसा था कि कंपनी ने जो टारगेट दिया था वो था 100 का, इसने कितने बनाए, 150, but at the estimated cost of 230। मतलब इसने गारमेंट्स तो ज़्यादा बनाए लेकिन कॉस्ट क्या कर दी, इंक्रीज कर दी। फिर है हमारा on the other hand Ravi, another worker, focus on the cost and handled resources very carefully, so he manufactured 90 garments. मतलब इसने 90 बनाए लेकिन इसने रिसोर्सेज का बहुत ध्यान रखा है, तो इसने हर एक गारमेंट 190 रुपए की कॉस्ट पे बनाया, तो मतलब 200 से कम। Third worker maintained the balance and achieved the target of 100 garments at the estimated cost of 200 per this. तो यहाँ पे देखिए, ये है मोहन, ये है रवि और ये है हमारा थर्ड वर्कर। हुआ ये कि मोहन ने बनाए 150 गारमेंट्स। टारगेट कितना था अपना? 100 गारमेंट्स का टारगेट था और 200 रुपए में वो बनाना था। तो मोहन ने क्या किया, 150 बनाए, लेकिन कितने में? 230 रुपए में। रवि ने बनाए 90, लेकिन कितने में? 190 रुपए में। इसने बनाए 100, लेकिन कितने में? 200 में। तो बेसिकली आपको क्या करना था, आपको 100 गारमेंट्स देने थे जिसकी पर गारमेंट की कॉस्ट होती 200 रुपीज। रव-, मोहन ने 150 में बनाए 230, रवि ने 90 बनाए 190 में और थर्ड वर्कर ने 100 बनाए 200 रुपए में। यहाँ पे अब इन्होंने क्वेश्चन पूछा है कि आप हमें बताइए कि, मैं क्वेश्चन रीड कर देती हूँ एक बार आपके लिए, identify the quality possessed by Ravi, Mohan and what they are lacking. आपको रवि और मोहन की क्वालिटीज के बारे में बात करनी है और उनमें क्या चीज़ मिसिंग है, लैकिंग है, उसके बारे में भी बात करनी है। मतलब वो किस चीज़ में अच्छे हैं वो तो बताना ही बताना है, लेकिन वो कौन सी चीज़ में लैक कर रहे हैं आपको वो भी एक्सप्लेन करना है। अब देखिए विद अ डिफरेंट पेन, ये बोलता है, देखिए मोहन ने बनाए तो ज़्यादा, मतलब टारगेटेड टाइम में उसने प्रोडक्शन तो किया बहुत ज़्यादा, तो मतलब ये इफेक्टिव तो है। इफेक्टिव का मतलब यही होता है ना, टाइमली आप टास्क कंप्लीट कर दें, जितना टाइम फ्रेम आपको दिया है आप उतने टाइम फ्रेम में अपनी टास्क को कंप्लीट कर लें। इफेक्टिव का मतलब तो यही होता है। लेकिन इसने कॉस्ट कितनी लगवाई है, इतनी इसने कॉस्ट लगवाई है 230 रुपए, मतलब ये 200 से ऊपर ले गया, तो मतलब यहाँ पे ये एफिशिएंट नहीं है। मतलब ये इंसान इफेक्टिव तो है क्योंकि ये टाइमली टास्क कंप्लीट कर रहा है, लेकिन ये कॉस्ट ज़्यादा लगवा रहा है, तो ये एफिशिएंट नहीं बोला जा सकता, क्योंकि इफेक्टिव का मतलब होता है टाइमली टास्क कंप्लीट करना और एफिशिएंट का मतलब होता है टास्क तो कंप्लीट करना ही है लेकिन कॉस्ट आपको मिनिमम रखनी है। तो मोहन किसमें फ-, वो है, इफेक्टिवनेस में आगे है लेकिन एफिशिएंसी में पीछे है। तो इसकी क्वालिटी क्या है, इफेक्टिवनेस, और क्या लैक कर रहा है, एफिशिएंसी। यही आप रवि की बात कर लीजिए, रवि 90 इसने बनाए हैं, मतलब टाइमली अपना टास्क कंप्लीट नहीं कर पाया, मतलब ये इफेक्टिव तो नहीं है। इफेक्टिव तब होता जब ये टाइमली टास्क कंप्लीट कर लेता, लेकिन इसने कॉस्ट कितनी लगवाई है, सिर्फ 190 रुपए, मतलब इसने कॉस्ट मिनिमम रखवाने की कोशिश की है, तो मतलब एफिशिएंट तो है।
तो रवि के बारे में अगर बात करें तो रवि एफिशिएंट है लेकिन वो इफेक्टिव नहीं है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन था हमारा जिसमें ये बताना था हमें कि दोनों की क्वालिटीज़ क्या हैं, वो हमने बता दी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट हो गया। सेकंड क्वेश्चन माइट भी अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, बट मैं आपके लिए रीड कर देती हूँ। What quality is possessed by the third worker. ये बोलते हैं आप भैया इसके बारे में भी बता दो बेचारा ये क्या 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 क्वालिटीज पजेस करता है। तो इसने क्या किया, टाइमली टास्क भी कंप्लीट किया, तो मतलब इफेक्टिव तो है ही है, कॉस्ट भी कम रखवाई, मतलब एफिशिएंट भी है। तो काइंड ऑफ बोल सकते हैं इसके अंदर दोनों ही खूबियां हैं। मतलब हमारा जो ये थर्ड वर्कर है हर एक चीज में क्या है, अच्छा है। फिर क्वेश्चन है which worker is preferred by management, मतलब इन तीनों में से किस तरह का वर्कर मैनेजमेंट को पसंद आएगा। ये बोलते हैं भैया ये देखिए ये पैसे बहुत ठुकवा रहा है, चाहे प्रोडक्शन अच्छा कर रहा है। ऑन द अदर साइड ये टाइमली टास्क ही नहीं कंप्लीट कर पा रहा, चाहे हमारी कॉस्ट बचा रहा है। बट ये जो बंदा है ना ये हमें थोड़ा ठीक लग रहा है क्योंकि ये टाइम पे टास्क भी कंप्लीट कर रहा है, पैसे भी कम लगवाने की कोशिश कर रहा है। तो ये बोलते हैं ये जो थर्ड टाइप का इंसान का वर्कर है ये मैनेजमेंट को जनरली पसंद आता है। मतलब ऐसे लोग मैनेजमेंट को चाहिए होते हैं क्योंकि मैनेजमेंट ऑलवेज वांट कि बंदा क्या होना चाहिए, एफिशिएंट एंड इफेक्टिव दोनों होना चाहिए। तो ये हैं हमारे आंसर्स जो कि मैं ऑलरेडी आपको समझा चुकी हूँ। आई होप आपको ये केस स्टडी समझ में आई होगी और अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Thank you so much. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal और आप लोगों के सामने लाई हूँ मैं हमारी थर्ड केस स्टडी। ये क्यों ला रही हूँ मैं बार बार, क्योंकि 12th में Case Studies ही पूछी जाती हैं बच्चा, इसलिए आपको Case Studies पे तो अपनी कमांड बढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि जहां आपने केस स्टडी से अपनी you know like नज़र हटाई, वहीं वो क्या होता है, वो एक बोला जाता है ना कि नज़र हटी दुर्घटना घटी, बिल्कुल सेम कुछ ऐसा ही हो जाएगा अगर आपने Case Studies को लाइटली ले लिया तो। पढ़ते हैं इस केस स्टडी में है क्या। ये बहुत सिंपल केस स्टडी है, ऐसी Case Studies यूजुअली वन या टू मार्कर क्वेश्चंस में आ सकती हैं। यस, एक नंबर के लिए भी समटाइम्स वो Case Studies देते हैं, तो आप इसे समझ लीजिए ताकि एक और दो नंबर तो आपके सिक्योर्ड हो जाएं। केस स्टडी है is planning, organising, staffing, directing, controlling. सबसे पहले तो मैं आपको रिमाइंड करा दूं ये सारे क्या हैं, हमारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हैं। मतलब ये सारी चीज़ें जितनी भी दी हुई हैं, planning, organising, staffing, directing, controlling, ये किस में आते हैं, हमारे मैनेजमेंट के फंक्शंस में आते हैं और ये इसी सीक्वेंस में किए जाते हैं।
Applied in the organizations such as club, school, restaurant, hospital, etc. ये उसके बाद ये बोलते हैं if yes which characteristics of management does it signify. ये बोलते हैं आपको क्या लगता है planning, organising, staffing, directing, controlling क्या हर नेचर के ऑर्गेनाइजेशन पे लागू होता है? जैसे अगर हम स्कूल की बात करें तो what do you think planning, organising, staffing, directing and controlling सारे के सारे स्कूल पे अप्लाई होंगे? मतलब ये सारे फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट क्या स्कूल को करने रहते होंगे? पहले तो इनका क्वेश्चन ये है आपसे, और उसके बाद ये बोलते हैं क्या ये सारे फंक्शन इनको रेस्टोरेंट में करने रहते होंगे? फिर इनका थर्ड क्वेश्चन है कि ये सारे फंक्शन इनको हॉस्पिटल में करने पड़ते होंगे? अगर आपका आंसर हाँ में आ रहा है तो यहाँ से आपको मैनेजमेंट के बारे में वो कौन सा कैरेक्टरिस्टिक याद आता है जो ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल सिग्निफाई करता है। तो what they are trying to ask first कि भैया व्हाट डू यू थिंक हर एक ऑर्गेनाइजेशन में प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग इनका एफर्ट होता होगा क्या, इनका कोई रोल होता होगा क्या? और अगर होता है तो ऐसे में ये मैनेजमेंट के कौन से कैरेक्टरिस्टिक को दिखाने का काम कर रहा है, सिग्निफाई करने का काम कर रहा है, आपको वो एक्सप्लेन करना है। अब मैं बात करती हूँ इसके आंसर के बारे में। तो सबसे पहले आप सोचिए, क्या स्कूल्स में प्लानिंग नहीं होती? क्या स्कूल में ऑर्गेनाइजिंग नहीं होती? क्या स्कूल में डायरेक्टिंग, स्टाफिंग और कंट्रोलिंग नहीं होता? होता है। स्कूल वाले भी बहुत सारे प्लान्स बनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन करते हैं, स्टाफिंग करते हैं, डायरेक्टिंग करते हैं, कंट्रोलिंग करते हैं। और रेस्टोरेंट में तो भैया ये चीज़ मिस हो गई तो रेस्टोरेंट का तो काम ही हो जाएगा, तो ऐसे में रेस्टोरेंट को भी वो चीज़ करनी पड़ती है। और उसके बाद बात करें अगर हम किसी हॉस्पिटल की, तो आप मानिए अगर हॉस्पिटल में हर एक चीज़ अच्छे से प्लान्ड नहीं होगी, अच्छे से ऑर्गेनाइज नहीं होगी, तो हॉस्पिटल बहुत ही ज़्यादा क्या हो जाएगा, हौच-पौच में चला जाएगा। तो ऐसे सिनेरियो में आंसर ये है कि हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन में जब मैनेजमेंट आती है तो मैनेजमेंट के ये सारे फंक्शन वहाँ पे अप्लाई होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है? यस, इट सिग्निफाइज कि हर एक टाइप की ऑर्गेनाइजेशन में ये सारे फंक्शंस इंपॉर्टेंट हैं। अब आप मुझे बताइए कि मैनेजमेंट का वो कौन सा फीचर है, कौन सा कैरेक्टरिस्टिक है जो यहाँ पे सिग्निफाई हो रहा है। आप अपना आंसर मुझे कमेंट में जल्दी जल्दी लिख दीजिए, मेरे इतने ही पर, मतलब यहाँ पे टाइम आप रोक दीजिएगा और आंसर अपना लिख के फिर उसके बाद मेरा आंसर देखिएगा और चेक कीजिएगा क्या आपका आंसर सही है कि गलत है। आई होप आपने रोक दिया है अपना वीडियो प्ले होने से।
मैं आपको बताती हूँ इसका आंसर क्या है। ये बोलते हैं आपको कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बताना है। हमने मैनेजमेंट के बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े थे, उसमें हमने एक कैरेक्टर पढ़ा था कि मैनेजमेंट इज परवेसिव, और वहां पे मैंने आपको बोला भी था ये हमारा है कीवर्ड, इस पे बहुत ज़्यादा फोकस कीजिएगा। तो ये बोलते हैं भैया मैनेजमेंट परवेसिव है, मतलब किसी भी तरह की ऑर्गेनाइजेशन होगी, किसी भी तरह का लेवल होगा, किसी भी तरह का डिपार्टमेंट होगा, हर एक जगह मैनेजमेंट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे कौन सा कैरेक्टरिस्टिक निकल के आ रहा है? मैनेजमेंट इज परवेसिव। तो ये कैरेक्टरिस्टिक ये यहाँ पे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और परवेसिव को फिर हम एक्सप्लेन करेंगे तो उसमें हम क्या बोलेंगे कि भैया परवेसिव का मतलब होता है मैनेजमेंट की ज़रूरत हर एक ऑर्गेनाइजेशन में होती है, हर एक डिपार्टमेंट में होती है, हर एक सेक्शन में होती है, हर एक यू नो लाइक पार्ट में होती है। तो हर एक जगह ये क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। और मैं आपको दिखा देती हूँ आपका answer, that is yes, the characteristics which signify is management is pervasive, और उसकी डेफिनेशन यहाँ पे लिख दी गई है। आई होप आपको ये केस स्टडी समझ में आया होगा और सिंपल लगा होगा। ऐसे में देखिए केस स्टडीज में जैसे हम इलेवेंथ में करते थे ना, कुछ पॉइंट्स पढ़ लेते थे, कुछ पॉइंट्स छोड़ देते थे, यहाँ पे अब आप वो नहीं कर पाओगे क्योंकि केस स्टडी बहुत सारी पूछी जाती है। तो यहाँ पे आपको हर एक पॉइंट को बहुत माइन्यूटली पढ़ना पड़ेगा, अच्छे से याद रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपका कैरेक्टरिस्टिक्स में आपने चार कैरेक्टर याद कर लिए होते, परवेसिव वाला नहीं याद करते, तो ये केस स्टडी नहीं बनता आपसे। तो 12th में याद रखिएगा, फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट चैप्टर से ये हैबिट बिल्ड कर लो कि सारी की सारी चीज़ें हमें बहुत अच्छे से पढ़नी है और कोई भी चीज़ छोड़ के नहीं जानी है। आई होप ये सब समझ में आया होगा आपको। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप नोट्स भी ले सकते हैं। Thank you. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. Pizza देखने से पहले मुझे देख लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए और उसके बाद एक्ट कीजिएगा। यस, ये है हमारी case study, case study number four, जो कि हम इस पर्टिकुलर उसमें कवर कर रहे हैं। और ये केस स्टडी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, not because of the pizza but because of the question. ये बोलते हैं Domino's pizzas keep introducing new variety of pizzas in its menu. ये बोलते हैं जब मैं डोमिनोज जाती हूँ, हर अगली बार डोमिनोज में देखती हूँ एक न्यू वैरायटी ऑफ पिज़्ज़ा उनके मेन्यू में ऐड हो चुकी होती है। Which characteristics of management is highlighted in this? ये बोलते हैं कि भैया इसमें भी मैनेजमेंट की कोई कैरेक्टरिस्टिक्स छुपी हुई है। What do you think, क्या होती है? Explain any two characteristics of the management. फिर ये बोलते हैं कि चलो इतना हो गया, मतलब ये एक क्वेश्चन हो गया। उसके बाद ये है कि दो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द मैनेजमेंट को आपको क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। अब यहाँ पे मैं आपको बताती हूँ एक बहुत सिंपल ट्रिक।
देखिए, मैंने बोला कि इन्होंने यहाँ पे पूछे हैं दो क्वेश्चन। बच्चा का क्या होता है, बच्चों को अगर ये फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक समझ में नहीं आए ना, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट कौन सी हाईलाइटेड है, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये एक नंबर का क्वेश्चन हो गया, उसके बाद ये दूसरा है जो अलग नंबर का है। तो बच्चे क्या करते हैं, यहाँ तक चीज समझ में नहीं आई, क्वेश्चन छोड़ के आ जाएंगे। मत करना ऐसा। यहाँ आपको ये कैरेक्टरिस्टिक दिमाग में नहीं आया, इट्स ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये जो आगे आपसे बहुत ही जनरल क्वेश्चन पूछा हुआ है इसे ज़रूर लिख के आना, क्योंकि अगर आप इसे भी छोड़ आएंगे फर्स्ट वाले के चलते हुए तो आपके पूरे मार्क्स चले गए। वेयर एज अगर आप उसको लिखेंगे तो हो सकता है एग्जामिनर को लगे कि भैया इसके पॉइंट्स तो देने बनते हैं। I am not giving you the guarantee कि हमेशा मिलेंगे, लेकिन कुछ ना लिखने से कुछ लिखना ही बेहतर है, कुछ ना होने से कुछ होना ही बेहतर है। तो इसलिए फर्स्ट का आंसर नहीं भी समझ में आया तो दूसरे वाले को ज़रूर लिख के आना, क्योंकि दूसरा वाला बहुत ही जनरल क्वेश्चन है। ठीक है, ये होता है केस स्टडी सॉल्व करने का तरीका। अब आ जाते हैं बैक टू द क्वेश्चन कि भैया हमें बताना है वो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट जो कि इस स्टेटमेंट में छुपा हुआ है। स्टेटमेंट क्या थी? स्टेटमेंट ये थी कि 2010 में मैं पिज़्ज़ा खाने गई तो मुझे एक वैरायटी दिखी, 2012 में खाने गई तो मुझे दो वैरायटी दिखी, 2014 में खाने गई तो मुझे तीन वैरायटी दिखी। और हर बार वैरायटी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। फर्स्ट में देखिए कुछ भी नहीं डाला हुआ, सिर्फ चीज़ चीज़ डाला हुआ है। सेकंड में उन्होंने कुछ नॉन वेज कुछ डाल दिया है, मैं नहीं खाती। थर्ड में उन्होंने क्या किया, बहुत सारी वेजेस डाल दी और मुझे बीच में नहीं मशरूम्स है, ठीक है, तो बहुत सारी वेजिटेबल्स डाल दी। और फिर मैं गई 2020 में तो उन्होंने उसे और इम्प्रूव कर दिया, तो और बेटर बना दिया। तो यहाँ पे देखें अगर आप, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, मतलब बहुत महंगी महंगी वेजिटेबल्स में से कुछ कुछ ऐड की हुई हैं। तो आप यहाँ पे ये बताइए कि हर बार आप जा रहे हैं एक नई वैरायटी ऐड हो रही है, कुछ अलग आ रहा है, कुछ नया ऐड हो रहा है, तो ऐसे में what do you think management का कौन सा कैरेक्टरिस्टिक यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है? सी, अब तक आपके दिमाग में आंसर आ जाना चाहिए, और अगर आ गया है तो कमेंट सेक्शन में अभी वीडियो रिकॉर्ड मतलब प्ले से हटा दीजिए, स्टॉप कर दीजिए और वहाँ पे आंसर लिख दीजिए, और उसके बाद दोबारा से देखिए और आंसर समझिए। इससे क्या हो जाएगा, आपके आंसर की टेस्टिंग भी हो जाएगी कि आपको क्या आंसर आता है, क्या आपका आंसर सही है कि नहीं है। अगर गलत हुआ तो बाद में डिलीट भी कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो बेसिकली यहाँ पे ये बोलते हैं कि अलग-अलग टाइम पे आपने अलग-अलग चीज़ें इंट्रोड्यूस की हैं। अगर आपको याद हो, जब मैं कैरेक्टरिस्टिक्स आपको समझा रही थी तो मैंने आपको समझाया था कि मैनेजमेंट को हमें कैसे चलाना पड़ता है, अपने सराउंडिंग्स के अकॉर्डिंग चलाना पड़ता है। जैसे हमारा एनवायरनमेंट होगा वैसे हमारी मैनेजमेंट होगी। तो मतलब जिस तरह का एनवायरनमेंट आपको लग रहा है उस तरह की मैनेजमेंट पे आप चेंजेस लाएंगे। और इस फीचर को क्या बोलते हैं हम?
इस फीचर को हम बोलते हैं डायनामिक। अगर हम बोलते हैं कि मैनेजमेंट डायनामिक है तो इसका ये मतलब है कि जैसे ही आपके एनवायरनमेंट में कोई भी चेंज आ रहा है वैसे ही आपके मैनेजमेंट में भी क्या हो रहा है, चेंजेस आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप बार-बार न्यू वैरायटी ऑफ पिज़्ज़ा क्यों इंट्रोड्यूस कर रहे हैं? क्योंकि आपका स्टार्टिंग में एनवायरनमेंट ऐसा था कि ये पिज़्ज़ा लोग पसंद करते थे, फिर लोगों का टेस्ट बदलना शुरू हुआ, फिर लोगों ने उस पर टॉपिंग्स लेना शुरू कर दिया, फिर लोगों ने बोला हमें वेजिटेबल टॉपिक्स भी चाहिए, टॉपिंग्स भी चाहिए, तो ये लेना शुरू कर दिया। फिर लोगों ने बोला हमें कॉम्बिनेशन चाहिए, नॉन वेज प्लस वेज सबका कॉम्बिनेशन, तो ये लेना शुरू कर दिया। तो जिस तरह से आपका एनवायरनमेंट चेंज हुआ उस तरह से आपके मैनेजमेंट के स्किल्स भी चेंज हो गए और उसी तरह से आपका वेराइटी भी चेंज हो गया। सो, यहाँ पे हमारा आंसर है कि management is dynamic. Management is what? Dynamic. So ये हमारा आंसर हो गया। उसके बाद ये बोलते हैं explain any other two characteristics of management. भैया मैनेजमेंट के कितने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े हैं, कोई भी उठा के डाल दो। परवेसिव डाल सकते हो, डायनामिक को ही एक्सप्लेन कर दो, या फिर अगर चाहो तो गोल ओरिएंटेड, किसी को भी एक्सप्लेन कर दो। ये सारे वीडियोस की मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, सो that अगर आपने अभी तक वो नहीं देखी हैं तो आप देख लें और आप अच्छे से अपना आंसर लिख के आइएगा। I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, ये केस स्टडी आपको समझ में आई होगी और इंटरेस्टिंग भी लगी होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम गई है तो डाउट सेक्शन मतलब कमेंट्स में ही डाउट पूछ लीजिए, और अगर आपको नोट्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम से जाके नोट्स ले लीजिए। व्हेन आई से नोट्स मतलब जितने भी आपके वीडियोस पुराने पढ़ाए गए हैं उनके notes as well as these case studies, ये सब अवेलेबल है आपके लिए। Thank you so much. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal और इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं एक और केस स्टडी के बारे में। एक्चुअली मैं पढ़ाने नहीं वाली, मैं आपको सिर्फ समझाने वाली हूँ और आंसर सोचना पड़ेगा आपको अपने दिमाग में, और फिर उसके बाद मैं आंसर करूँगी तो आपको वेरीफाई करना पड़ेगा कि क्या आपका आंसर करेक्ट है कि नहीं है। एक रीज़न और बता देती हूँ केस स्टडीज़ डील करने के लिए, क्योंकि 12th क्लास में सिर्फ और सिर्फ आती हैं case studies. Maximum paper pattern ये रहा है हमारा कि ज़्यादातर केस स्टडीज़ ही पूछी जाती हैं, तो इस पे तो आपको अपनी कमांड बनानी ही बनानी पड़ेगी, चाहे आपका मन हो या नहीं हो। अब ये ऐसी चीज़ नहीं है जिसे आप स्किप करके जा सकते हैं, अब ये ऐसी चीज़ है जिसको अगर आपने स्किप किया तो कहीं ना कहीं पेपर पूरा क्या हो जाएगा। तो समझ जाइए ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं।
आइए इसकी इस केस स्टडी में पढ़ते हैं क्या हुआ। ये बोलते हैं एक इंसान है आशुतोष गोयनका। ये जो इंसान दिख रहा है ना आपको सर पकड़े हुए, ये है हमारा Ashutosh Goenka. Was working in Axe Limited, a company manufacturing air purifiers. ये है एयर प्योरीफायर। जिसको नहीं पता एयर प्योरीफायर क्या होता है, देखिए हमारे यहाँ की हवा बहुत ही दूषित होती जा रही है पॉल्यूशन के कारण। तो जैसे ही टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है वैसे वैसे हमें नई टेक्नो नई नई चीज़ें मिलती जा रही हैं। तो इन्होंने बोला कि जब गंदे पानी को साफ़ करने के लिए वाटर प्योरीफायर आ सकता है तो गंदी हवा को साफ़ करने के लिए एयर प्योरीफायर क्यों नहीं आ सकता। तो बस नाम लिया और इन्होंने टेक्नोलॉजी बना दी। तो ये कहीं ना कहीं दूषित हवा को साफ करने का काम करती हैं। फिर ये बोलते हैं he found that profits have started declining from the last six months. पिछले छः महीने से ये देख रहा है कि जो प्रॉफिट्स हैं ना वो कहीं ना कहीं क्या हो रहे हैं, नीचे जा रहे हैं, डिक्लाइन कर रहे हैं। Profit has an implication for the survival of the firm, so he analyzed the business environment to find out the reasons for his de- decline. So ये बोलता है कि भैया देखिए, कोई भी प्रॉफिट, कोई भी बिजनेस सिर्फ प्रॉफिट के भरोसे चलता है, उसका सर्वाइवल तो प्रॉफिट के भरोसे ही चलता है ना। भैया पैसा नहीं होगा, रोकड़ा नहीं होगा तो कैसे काम चलेगा। तो ये बोलते हैं कि भैया इसको भी ये चीज़ रियलाइज होगी कि भाई पैसे नहीं होंगे तो दिक्कत हो जाएगी। तो ही स्टार्टेड एनालाइजिंग थिंग्स। उसने बोला पता तो लगाऊं कि प्रॉफिट डिक्लाइन क्यों हो रहा है। तो वो बैठ गया बुक्स लेके, सारी चीज़ें लेके और एनालाइज करने लग गया। ये है आपकी सिचुएशन और इसी के बेसिस पे आपको आंसर करने हैं कुछ क्वेश्चन जो कि हैं। Identify the level of management at which Ashutosh Goenka was working. आपको आइडेंटिफाई करना है वो लेवल ऑफ मैनेजमेंट जिस पे आशुतोष काम कर रहा है। पहले मैं आपको रिमाइंड कर दे करवा देती हूँ, लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट हम पढ़ चुके हैं, top level, middle level and lower level. तो ये तीन लेवल्स होते हैं। याद करने की कोशिश कीजिए कि ये एनालिसिस, प्रॉफिट के बारे में सोचना, पॉलिसीज बनाना कौन से लेवल का काम है। I hope आपके दिमाग में आंसर आ चुका होगा। ये है हमारा सबसे ऊपर वाले पोजीशन वाले लोगों का काम। आप बताइए, क्या एक वर्कर या फिर एम्प्लॉय प्रॉफिट में इंटरेस्टेड होगा? वो सिर्फ अपनी सैलरी और क्या वेजेस में इंटरेस्टेड होगा, उसको प्रॉफिट से कोई लेना देना नहीं है।
लेकिन प्रॉफिट में कौन इंटरेस्टेड होगा? जो टॉप मोस्ट लेवल पे बैठे हुए हैं, जिनकी ज़्यादा क्रूशल पोस्ट है। और ऊपर से सोचने वाला काम कौन करता है एंटरप्राइज में? जब मैं आपको ये लेवल्स बता रही थी तो मैंने आपको बताया था सबसे ज़्यादा दिमाग लगाने वाला काम करते हैं टॉप लेवल के लोग। सो, ये कौन से लेवल पे बैठा होगा? टॉप लेवल पे बैठा होगा, तभी ये इतना कंसर्न्ड है प्रॉफिट के डिक्लाइन होने से, और तभी इसे फ़र्क पड़ रहा है और तभी ये एनालाइज कर रहा है। फिर ये बोलते हैं state three other functions being performed by Ashutosh Goenka. कुछ नहीं है, सिर्फ डायरेक्ट क्वेश्चन है, पूछ रहे हैं कि टॉप लेवल के जो लोग होते हैं उनके कोई भी तीन फंक्शंस बता दीजिए। मतलब जो लोग भी टॉप लेवल की पोजीशन ऑक्यूपाई करते हैं आप बता दीजिए कौन-कौन से काम करते हैं, उनमें से सिर्फ तीन काम का नाम लेना है। तो फर्स्ट आंसर हमारा हो गया टॉप लेवल, बिल्कुल ठीक। और उसके बाद टॉप लेवल मैनेजमेंट के फंक्शंस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक डलवा दूंगी जहां पे आपको ये फंक्शंस के बारे में पूरी नॉलेज मिल जाए। यहाँ हम ऊपर ऊपर से देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। Determining the objectives of the enterprise, किसी भी एंटरप्राइज के ऑब्जेक्टिव्स को ये क्या करता है, डेफ, मतलब वो करता है, डिफाइन करता है, डिटर्मिन करता है कि एंटरप्राइज मतलब पूरी ऑर्गेनाइजेशन क्या अचीव करना चाहती है, वो कौन डिसाइड करता है, ये करता है। सेकेंड है framing of plans and policies. Framing of plans and policies मतलब पूरी कंपनी के लिए जो प्लान्स बनाने का काम है, जो पॉलिसीज़ बनाने का काम है, वो कौन कर रहा है, वो भी आशुतोष ही कर रहा है, क्योंकि ये कौन से लेवल पे बैठा हुआ है, टॉप मोस्ट लेवल पे बैठा हुआ है। इसके अलावा organising activities to be performed by person working at middle level. ये बोलते हैं भैया टॉप लेवल के नीचे कौन आता है, मिडिल लेवल आता है। तो मिडिल लेवल पे नज़र कौन रखेगा, टॉप लेवल रखेगा। कोई भी नज़र कैसे रखता है, ऊपर से रखता है ना, नीचे वाला इंसान थोड़ी ना नज़र रखेगा ऐसे करके। हमेशा नज़र कैसे रखी जाती है, ऐसे। तो जो टॉप लेवल पे आएगा वही तो मिडिल लेवल पे नज़र रखेगा। तो यहाँ पे ना सिर्फ ये पॉलिसीज़ बनाएंगे, ना सिर्फ कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन करेंगे, डिटर्मिन करेंगे, बल्कि कहीं ना कहीं ये हमारे जो मिडिल लेवल वाले लोग हैं वो किस नेचर का काम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, अच्छे से कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, ये सब डिफाइन करने का काम करेगा। सो, ये था हमारा केस स्टडी जो कि बहुत ही सिंपल था।
जिसमें क्या था कि एक लड़का था जो कि कहाँ काम करता था, एक कंपनी में काम करता था। कौन सी कंपनी थी? एयर प्योरीफायर वाली कंपनी थी। अब उसकी कंपनी के प्रॉफिट्स डिक्रीज़ होने लग गए। जब डिक्रीज़ हुए तो उसने सोचा पता तो लगाऊं कि क्यों डिक्रीज़ हो रहे हैं, तो उसने एनालाइज करना स्टार्ट किया। जब उसने एनालाइज करना स्टार्ट किया तो वो रिपोर्ट बनाने लग गया और आपको आंसर करने थे उसी के कुछ बेसिस पे। I hope आपको ये केस स्टडी समझ में आई होगी और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। और अगर आपको ये केस स्टडी चाहिए और इसके आंसर्स चाहिए तो आप इसे ले सकते हैं magnet brains डॉट कॉम से। I hope ये आपको बहुत सिंपल लगी होगी। इसी नेचर की केस स्टडीज़ आती हैं, बस थोड़ा सा ध्यान लगाना है, थोड़ा सा you know like concentration से बैठना है और थोड़ा सा दिमाग खोल के बैठना है, फिर तो केस स्टडी ऐसे हो जाएंगे कि बिल्कुल आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। Thank you so much for watching this video. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal और इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एक और केस स्टडी के बारे में। Yes, we are starting a case study जो है XYZ Power Limited के बारे में। अच्छा, ये, अ, किस नेचर की कंपनी है और फॉर that matter ये कंपनी है या सोल प्रोप्राइटरशिप है? I hope आपको पता चल गया होगा that it's a public company. Ma'am ये कैसे पता लगाया आपने पब्लिक है कि प्राइवेट है? तो बच्चा याद करो 11th class का वो पर्टिकुलर चैप्टर जिसमें हमने पढ़ा था नेमिंग ऑफ कंपनीज। और नेमिंग में हम कैसे नेमिंग करते हैं कि अगर प्राइवेट कंपनी होती है तो उसके पीछे लिखते हैं PVT LTD और अगर पब्लिक कंपनी होती है तो उसके पीछे लिखते हैं LTD। और कंपनी के पीछे हमेशा कुछ ना कुछ लिखा जाता है जो कि यहाँ पे भी लिखा हुआ है। तो ये किस नेचर की कंपनी है? एक पब्लिक कंपनी है। Set up a factory for manufacturing solar lanterns in a remote village as there was no reliable supply of electricity in the rural areas. ये बोलते हैं कि भैया ये XYZ Power Limited जो थी ना बहुत अच्छी कंपनी थी। बहुत अच्छी कंपनी मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि एक रिमोट एरिया में गई, रिमोट विलेज में गई जहाँ पे कोई चीज़ नहीं जा पाती है, और इसने नोटिस किया वहाँ पे कि है वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम। विलेजेस में यूजुअली ऐसा होता है, रूरल एरियाज़ में हमेशा ऐसा होता है कि लोग वहाँ पे बिना इलेक्ट्रिसिटी के रहते हैं या बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी में एडजस्ट करते हैं। तो इन्हें पता चल गया, इन्होंने फट से मौके पे चौका मारा, अपनी उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैस्प किया और कहाँ चले गए, उस एरिया में चले गए। जब ये उस एरिया में गए अपनी फैक्ट्री सेट करने के लिए, the revenue earned by the company was sufficient day by day So decided to increase production. अब क्या था, इन्होंने इनिशियली अच्छा रेवेन्यू कमा लिया। अब हम बोलते हैं ना कि कभी हम संतुष्ट तो होते नहीं हैं, अगर हमें थोड़ा मिलता है तो हमें और चाहिए होता है, और थोड़ा मिलता है तो और चाहिए होता है, हमारा लालच बढ़ता जाता है, ग्रीडीनेस बढ़ती जाती है। तो इस कंपनी की भी लालच बढ़ती जा रही थी। इसने बोला अच्छा यार प्रॉफिट कमा रहे हैं, और कमाते हैं, थोड़ा और कमाते हैं। और इसके लिए इसने सोचा एक्सपैंड करने के बारे में। जब हम एक्सपैंड करते हैं तो हमारा प्रॉफिट भी एक्सपैंड करता है। तो यहाँ क्या हुआ, जनरेट हायर सेल्स करने के लिए इन्होंने सोचा कंपनी को थोड़ा सा बड़ा करते हैं। For that they decided to employ people from the nearby villages. इन्होंने सोचा कि नियर बाय विलेजेस मतलब अगर ये इस रिमोट एरिया में काम कर रहे थे तो जितने भी आस पास के एरिया के विलेजेस हैं वहाँ से हम क्या लाते हैं, एम्प्लॉयज़ पकड़ पकड़ के लाते हैं। The company also decided to open schools and creches for the children of its employees. फिर कंपनी ने क्या सोचा कि साथ में हम स्कूल खोलते हैं और क्रेशेस खोलते हैं। जिन्हें नहीं पता क्रेशेस क्या होता है, क्रेशेस बेसिकली मान लीजिए कोई नया नया बच्चा है, इन्फेंट है, अब उसको ना मम्मी पापा की ज़रूरत होती है। अब ऐसे सिनेरियो में जब उसकी माँ जॉब कर रही होगी तो वो ज़्यादा देर के लिए उससे दूर नहीं रह पाएगा, तो ऑफिशियल एरिया में ही या फिर ऑफिशियल एरिया के पास में ऐसे रूम्स खोल दिए जाते हैं जहाँ पे हम ऐसे बच्चों को रखते हैं। यहाँ पे उनकी माताएं जो होती हैं वो क्या कर सकती हैं, दिन में चार बार इनसे मिलने आ सकती हैं। तो मतलब ऐसा होगा कि पूरे दिन के लिए आपको अपने बच्चे को छोड़ना भी नहीं पड़ेगा, थोड़े-थोड़े इंटरवल पे आप आके अपने बच्चे पे नज़र भी रख सकती हैं and at the same time आप काम भी कर सकती हैं। तो कंपनी की बहुत अच्छी सोच थी, उसने क्या बोला कि स्कूल खुलवा देते हैं और क्रेशेस खुलवा देते हैं। यहाँ ये बोलता है identify the objectives of management discuss above by quoting lines. Okay, see ये क्या बोलते हैं, आपको बेसिकली ऑब्जेक्टिव्स बताने हैं। हमने पढ़ा था मैनेजमेंट के तीन ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, एक होता है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, एक होता है सोशल ऑब्जेक्टिव और एक रहता है हमारा पर्सनल ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव किससे रिलेट करते हैं? ऑर्गेनाइजेशन से रिलेट करते हैं। पर्सनल ऑब्जेक्टिव रिलेट करते हैं हमारे एम्प्लॉयज से और सोशल ऑब्जेक्टिव रिलेट करते हैं हमारे सोसाइटी से। तो अब ये बोलते हैं कि यहाँ पे आप इस पूरे केस स्टडी में हमें ये बताइए कि किस किस नेचर के, किस किस ऑब्जेक्ट की चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं। तो यहाँ हमें कोट करनी पड़ेंगी लाइन जिनसे हम समझेंगे कि कौन सा ऑब्जेक्टिव इस पर्टिकुलर लाइन में हम अचीव कर रहे हैं। मैं आपको पहले लाइंस बता देती हूँ जिससे कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव निकल रहा है।
एक है यहाँ पे, ये हो गई हमारी फर्स्ट लाइन, एक ऑब्जेक्टिव हमारा यहाँ से पूरा हो रहा है। दूसरा ऑब्जेक्टिव हमारा है यहाँ से ओपन स्कूल्स एंड क्रेशेस। तीसरा हमारा है यहाँ से। थोड़ा सा दिमाग लगाइए और मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में कि कौन सा ऑब्जेक्टिव हमारा किसको डिफाइन कर रहा है, क्या डिफाइन कर रहा है। वीडियो को दो सेकंड के लिए पॉज कर दीजिए, अपना आंसर लिख लीजिए और उसके बाद रीड वीडियो को स्टार्ट करके देखिएगा कि क्या आपका आंसर करेक्ट है या गलत है। ओके, दोबारा बता रही हूँ, ये एक केस स्टडी दी हुई है जिसमें हमें ये बताना है कि मैनेजमेंट का कौन सा ऑब्जेक्टिव इन लाइंस में हमने डिस्कस किया है। मैंने हिंट के लिए आपको वो लाइंस भी कोट करके दे दी हैं जिनमें तीनों ऑब्जेक्टिव के बारे में बात हो रही है। I hope अभी तक आपने अपना आंसर लिख लिया होगा, नहीं भी लिखा तो दिमाग में तो एटलीस्ट सोच ही लिया होगा। अब मैं आपको आंसर बता देती हूँ। See, increase production to generate sales, ये हमारा है ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव में हम क्या सोचते हैं? अपने ऑर्गेनाइजेशन के ग्रोथ के बारे में सोचते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के प्रॉफिट के बारे में सोचते हैं, अपने ऑर्गेनाइजेशन के एक्सपेंशन के बारे में सोचते हैं। तो हम वही तो सोच रहे हैं यहाँ पे। तो एक हो गया हमारा ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव। फिर ये बोलते हैं सेकंड बताइए, employ people from nearby villages, मतलब दूर दराज से एरिया से जो विलेजेस हैं, मतलब आसपास के सॉरी विलेजेस हैं, वहाँ से लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना। जब आप लोगों को एम्प्लॉयमेंट देंगे तो आप कर रहे हैं सोसाइटी का भला, और जब आप सोसाइटी का भला करते हैं तो ये कौन सा ऑब्जेक्टिव हो जाता है हमारा? सोशल ऑब्जेक्टिव। जब हम सोसाइटी का भला करते हैं तो क्या हो जाता है हमारा? ये सोशल ऑब्जेक्टिव हो जाता है। और फिर आता है ओपन स्कूल्स एंड क्रेशेस। अब यहाँ पे हम अपने एम्प्लॉयज़ के बारे में सोच रहे हैं क्योंकि हम उनके बच्चों के लिए स्कूल्स खुलवा रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, हम यहाँ बात कर रहे हैं पर्सनल ऑब्जेक्टिव के बारे में। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में भी, पर्सनल ऑब्जेक्टिव मतलब एम्प्लॉयज़ के पर्सन से रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव होते हैं वो। तो ये हो गए हमारे तीनों आंसर्स। मैं आपको आंसर दिखा देती हूँ। ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव आ रहा है रेवेन्यू अर्न से जनरेट हायर सेल्स तक, सोशल ऑब्जेक्टिव आ रहा है एम्प्लॉयज से, और पर्सनल ऑब्जेक्टिव आ रहा है टू ओपन स्कूल्स। तो ये हो गए हमारे तीनों आंसर्स। ये थोड़ा सा इनडायरेक्ट क्वेश्चन था या फिर थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था। ऐसी केस स्टडीज भी बिल्कुल आ सकती हैं। Be prepared for it, be ready for it. आपको किसी भी नेचर की केस स्टडी आ जाती हैं वो आपको इन मतलब सिंपल भी लग सकती हैं और डिफिकल्ट भी लग सकती हैं।
तो सबके लिए तैयार रहिए एंड आई होप ये केस स्टडी आपसे बन जाए पेपर में। और यहाँ तो आपको समझ में आ ही गई होगी, नहीं आई है तो डाउट सेक्शन में पूछ लीजिए। और अगर आपको ये पर्टिकुलर केस स्टडी और इसके आंसर चाहिए तो आप magnet brains डॉट कॉम से ये ले भी सकते हैं। Thank you so much. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal और यहाँ हम बात करने जा रहे हैं एक और केस स्टडी के बारे में। मैम इतनी केस स्टडी क्यों पढ़ रहे हैं हम? तो बच्चा हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि मैक्सिमम आपके पेपर में केस स्टडी ही पूछी जाती है, इतना कंटेंट नहीं पूछा हुआ जितनी केस स्टडी पूछी हुई है। 2019 का ही पेपर उठा लीजिए, you will get to know about this. तो बेसिकली आपको केस स्टडी पढ़नी पड़ेगी, चाहे आप इसे पसंद करें या नहीं करें। केस स्टडी के आंसर पहले ही आपको दिख गए हैं, बट प्लीज़ अब दोबारा से इसके मत कीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे केस स्टडी बोलती है, ABC Limited is running a chain of fast food restaurants in India. जो हमारी ABC Limited है, एक कंपनी है, ये इंडिया में फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स की चेन खोल के बैठी हुई है। चेन खोल के बैठी हुई है कि मतलब गले में पहनने वाली चेन नहीं, फास्ट फूड की चेन का मतलब है एक जगह खोला पहले आपने रेस्टोरेंट, फिर दूसरी जगह खोला, फिर तीसरी जगह खोला, फिर चौथी जगह खोला, तो ऐसे आप एक पूरी चेन क्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसा ही एक पर्टिकुलर, अ, फास्ट फूड रेस्टोरेंट था ABC limited. The business was flourishing, but over last two years they observed that the revenue and profit is declining. ये बोलते हैं वैसे तो बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा था, बहुत अच्छा चलता था, लेकिन पिछले दो साल से कहीं ना कहीं हमारा जो रिवेन्यू था और जो हमारा प्रॉफिट था वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कम हो रहा था। The management observed that with the entry of new fast food chains from across the world, the people are shifting to these restaurants, so the management planned to add new variety of food. ये बोलते हैं कि भैया ओवर द टाइम ऐसा देखा गया है कि अब क्या है, वर्ल्ड ओवर से फास्ट फूड चेन्स आ रही हैं। आप मानिए पहले मैकडी वगैरह इतना नहीं आया करता था, अब मैकडी, देन हमारा पिज़्ज़ा हट, ये तो चलिए बहुत कॉमन है क्योंकि बहुत पहले आ गए थे। अब बर्गर किंग, ये वो ये वो, मतलब कितने भी नए रेस्टोरेंट्स का नाम लीजिए, सारा क्या है वर्ल्ड से कहीं ना कहीं से उठा के इंडिया में आ गया है। तो इसके चलते हुए जो ऑलरेडी यहाँ के होंगे वो कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन में पीछे होंगे। तो ये ऐसा ही हुआ कि जो हमारी फास्ट फूड चेन थी, जो एबीसी लिमिटेड थी, इसको भी बहुत बुरा झटका पड़ा वो ग्लोबल जो वर्ल्ड, अ, फास्ट फूड चेन्स थी उनके यहाँ पे आ जाने से। फिर ये बोलते हैं कि मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि भैया ऐसा तो नहीं चलेगा, हम लॉस में तो काम नहीं कर सकते, तो एक काम करते हैं, हम ना न्यू वेराइटी ऐड करते हैं अपने मेन्यू पे। अब क्या होता है, कोई भी रेस्टोरेंट इस वजह से नहीं चल रहा होता, या तो उसका टेस्ट बेकार होता है या फिर वो मेन्यू में कुछ न्यू चीज़ें ऐड नहीं करते, पुरानी पुरानी चीज़ें बेचते रहते हैं। तो इन्होंने बोला लेट्स डू वन थिंग, हम मेन्यू को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, नई वैरायटी ऑफ चीज़ें ऐड कर देते हैं उसमें। फिर ये बोलते हैं Uh, for that they send the efficient employees abroad for training and imported machines to maintain the quality of the food. ये बोलते हैं भैया मेन्यू में अगर चीज़ें ऐड करनी है तो पहले वो नई चीज़ें सीखनी भी पड़ेंगी ना, कहीं ना कहीं से you will have to learn कि कैसे अच्छा बनाए, क्या करे। तो इन्होंने अपने कुछ एफिशिएंट एम्प्लॉयज़ को कहाँ भेज दिया, इन्होंने भेज दिया बाहरी दुनिया में कि जाओ सीख के आओ और जो भी रिक्वायर्ड मशीनरी साथ में लगती है उसे लेके आओ। रिक्वायर्ड मशीनरी का मतलब है जैसे आप बोलिए फ्रेंच फ्राइज़, फ्रेंच फ्राइज़ के लिए अलग से वो एक फ्रायर आता है जिसमें वो उसे तलते हैं, तो वो मशीनरी जो छोटी मोटी मशीनरी उस रिस्पेक्टिव रेसिपी के साथ ऐड होने वाली है उसको भी साथ में लेके आओ। तो ये प्लान किया है इन्होंने पूरा। Company make sure only fresh food is serve to the employees, sorry customer, so at night they distribute left over food in the nearby slum area. ये बोलते हैं इस कंपनी की पॉलिसी थी कि भैया नाम ऑलरेडी क्या हो रहा है, थोड़ा सा बिगड़ रहा है, तो बेटर हम क्या करते हैं हर रोज़ नया फ्रेश फूड सर्व किया करेंगे। बट ऐसा कोई रेस्टोरेंट नहीं होता जिसमें पिछले दिन का कोई भी चीज़ बचे ना, बहुत चीज़ें बच जाती हैं। तो वो बची हुई चीज़ें इन्होंने डिसाइड किया कि स्लम एरिया गरीबों को क्या करके आएंगे, दान दे के आएंगे। To increase profit margin, the supervisors take special care that there is minimum wastage and maximum utilization of the resources. इन सब चीज़ों को इंश्योर करने के लिए तो सुपरवाइज़र ने बोला कि भैया मेरे ऑर्गेनाइजेशन में कम से कम वेस्टेज होने चाहिए, मैक्सिमम रिसोर्सेज जनरेट करो out of the inputs. So पूरा केस एक बार देख लेते हैं दोबारा से। एबीसी लिमिटेड थी एक फास्ट फूड चेन की कंपनी। अब वो इंडिया में उसके बहुत सारे फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स थे, लेकिन विश्व भर से अलग-अलग फास्ट फूड चेन जब इंडिया में एंट्री ले रही थी तो उसके कारण ये हुआ कि हमारे यहाँ की जो एबीसी थी थोड़ा सा पिछड़ गई और इसके प्रॉफिट क्या होने लग गए, कम होने लग गए, रेवेन्यू क्या हो गया, कम होने लग गया। तो उस टाइम पे इन्होंने डिसाइड किया कि हम अपने लोगों को विश्व भर में भेजेंगे नई नई रेसिपीज़ सीखने के लिए, सो that हम नई नई रेसिपीज़ को अपने मेन्यू में क्या कर सकें, ऐड कर सकें। और इन्होंने ये भी डिसाइड किया कि हम अपने कस्टमर को हर रोज़ नई चीज़ें खिलाएंगे, बासी चीज़ें नहीं खिलाएंगे। तो जिसके कारण एक दिन जो बचता था रात को, वो ये क्या कर देते थे, स्लम एरिया में गरीबों को जाके बांट देते थे। अब on the basis of all this information identify the 3 points of importance from the above para by quoting lines. ये बोलते हैं आपको कुछ नहीं करना, पूरी अपनी केस स्टडी में 3 पॉइंट्स उठाने हैं जो कि किससे रिलेट करते हैं, इम्पोर्टेंस से रिलेट करते हैं। हमने पढ़ा था ना मैनेजमेंट की इम्पोर्टेंस, तो ये इससे रिलेट करते हैं। 3 पॉइंट्स उठाने हैं आपको। सी एक दो पॉइंट्स मैं मार्क कर देती हूँ आपके लिए, मार्क करूँ कि नहीं करूँ, कर देती हूँ। तो ये बोलते हैं एक तो new variety of food add करेंगे, नियर बाय स्लम एरिया को कुछ दे के आएंगे। Supervisor will take care of this. ठीक है, अपन को तीन ही करने हैं ना, तो तीन काफ़ी हैं। ओके, आंसर देखते हैं। Answer says management creates dynamic organisation. मतलब जैसे जैसे सिचुएशन चेंज हो रही है आप अपने आप को चेंज कर रहे हो। तो जैसे जैसे आपको फील हुआ आप पिछड़ रहे हो दूसरों के कंपैरिजन से, कंपैरिजन में, तो आपने अपने वेन्यू को क्या करा, नई वैरायटी ऐड करने के बारे में सोचा। आपने अपने मेन्यू में नई वैरायटी ऐड करने के बारे में सोचा। तो first importance is dynamic organisation. Second object वो है हमारा management helps in achieving personal objectives. इन्होंने क्या करा, इन्होंने भेजे अपने एम्प्लॉयज़ कहाँ पे, बाहर। इससे क्या होगा, एम्प्लॉयज़ का भला होगा, एम्प्लॉयज़ की ग्रोथ होगी, उनका करियर इम्प्रूव होगा। तो कहीं ना कहीं हमारे पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स के बारे में भी सोच रहे हैं। ये सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन का भला नहीं करा रहे, ये ऑर्गेनाइजेशन का भला कराने के लिए कहीं ना कहीं बाय डिफ़ॉल्ट आपका भी भला कर रहे हैं। और उसके बाद है मैनेजमेंट इंक्रीजेज एफिशिएंसी। मतलब जो ये हमारा सुपरवाइज़र है वो स्पेशल केयर के बारे में सोच रहा है, मिनिमम रिसोर्सेज में मैक्सिमम प्रोड्यूस करने के बारे में सोच रहा है। तो ये हो गया हमारा तीसरा इम्पॉर्टेंस का पॉइंट। तो बस आपको कुछ नहीं करना था, पूरी केस स्टडी पढ़नी थी, वहाँ से पॉइंट्स पिक करने थे और वो एक्सप्लेन कर देने थे। अब ये केस स्टडी आप तब तक नहीं अच्छे से पढ़ पाओगे, तब तक आप नहीं अच्छे से आंसर कर पाओगे जब तक आपको सारे इम्पोर्टेंस पॉइंट याद नहीं होंगे। तो अगर वो सारे इम्पोर्टेंस पॉइंट आपको याद करने हैं तो पुरानी हमारी कुछ वीडियो स्क्रॉल करके देखिए, आपको वो इम्पोर्टेंस के सारे पॉइंट मिल जाएंगे, जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी और फिर केस स्टडी इजीली बन जाएगी। I hope आपको ये केस स्टडी समझ में आई होगी। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए, और अगर आपको चाहिए ये पर्टिकुलर केस स्टडी और इसका आंसर तो आप ये ले सकते हैं magnet brains डॉट कॉम से। Thank you so much. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal और इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं highly expected case studies के बारे में। ये केस स्टडी बहुत अच्छी है अगर आप ध्यान से सुने तो। मैं ये के, हर केस स्टडी में नहीं बोलती हूँ, कुछ केस स्टडी में ऐसे ये बहुत सिंपल है, बहुत अच्छी है, मतलब अगर आ जाए तो आपके फुल मार्क्स आ जाएंगे। लेकिन ये केस स्टडी काइंड ऑफ समझने वाली है, और ना सिर्फ समझने वाली है बल्कि दो तीन चीज़ों, दो, दो तीन कॉन्सेप्ट्स को मिला के बनी है। तो देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है। They say management has evolved like a discipline. There are number of books on management. मैं कुछ चीज़ों को हाईलाइट कर रही हूँ आपको हिंट देने के लिए। There are number of books on management. Students are learning from these books.
Various principles and theories of management, but of all the students that do MBA, some are successful and some are not. Not. What they are trying to say कि मैनेजमेंट क्या है, बहुत अच्छी चीज़ है, मैनेजमेंट पे बहुत अच्छे से बुक्स लिखी हुई हैं, लोग बाग पढ़ते हैं उसे, एमबीए करते हैं, एमबीए में नई नई चीज़ें सीखते हैं, लेकिन हर एक एमबीए करने वाला इंसान जो है वो सक्सेसफुल नहीं हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये बोलते हैं the success depend upon the creative application of the principle. बहुत अच्छी बात बोली है इन्होंने। इन्होंने बोला है एमबीए करने से किसी के अंदर क्रिएटिविटी नहीं आ जाती है। लोगों को बहुत बड़ा वहम होता है कि एमबीए कर लिया तो हम क्रिएटिव बन गए हैं। नहीं बच्चा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। क्रिएटिविटी इनबॉर्न होती है, मतलब वो कहीं ना कहीं अंदर से आती है, वो कोई कोर्स नहीं सिखा सकता आपको। तो ये बोलते हैं कि creative application of these principle will help in becoming successful. Today, many companies have started giving importance to corporate social responsibility. एक नई लाइन और ऐड हो गई है कि बहुत सारी कंपनीज ने आजकल कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी पे फोकस करना स्टार्ट कर दिया है। अगर आपको नहीं याद कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है तो मैं आपको बता देती हूँ। ये होती है कंपनीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी टूवर्ड्स द सोसाइटी, क्योंकि जब भी आप सोसाइटी से रिसोर्सेज लेते हैं तो इन रिटर्न आपका भी बनता है सोसाइटी को रिसोर्सेज वापस करना, मतलब कुछ ना कुछ इन रिटर्न वापस करना, तो वो आप सीएसआर के फॉर्म में करते हैं। फिर ये बोलते हैं in the above para one feature of science, one feature of art and one feature of profession each are given. Identify each one of them by quoting lines. अब आपको समझ में आया मैंने ये हाईलाइट क्यों किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें ये साइंस, आर्ट एंड प्रोफेशन के एक एक फीचर के बारे में बता रहे हैं। मैं दोबारा से केस स्टडी समझा देती हूँ। केस स्टडी है कि भैया मैनेजमेंट बहुत लोग करते हैं, एमबीए बहुत लोग करते हैं, मैनेजमेंट पे बहुत अच्छी अच्छी बुक्स लिखी गई हैं, लेकिन हर इंसान जो मैनेजमेंट एमबीए कर रहा होता है वो सक्सेसफुल नहीं होता। सक्सेसफुल होने के लिए आपको बनना पड़ता है क्रिएटिव। और दूसरा ये बोलते हैं आजकल कंपनी सीएसआर की तरफ जा रही हैं। यहाँ से हमें एक एक पॉइंट कहाँ का उठाना है, साइंस, आर्ट और प्रोफेशन का उठाना है। हिंट के लिए मैंने ऑलरेडी सर्कल कर दिया है वो फीचर्स, लेकिन कौन सा फीचर किसका है और क्या फीचर क्या बोलता है वो कर समझना है। आई होप आपको केस स्टडी समझ में आ गई है। मैं आपको अब आपको आंसर बताने जा रही हूँ। फर्स्ट ये बात करता है बुक्स के बारे में।
बुक्स किस में आती हैं? साइंस में आती हैं। साइंस में बुक एक फीचर क्या है कि science is based on what? Theoretical knowledge. और थ्योरेटिकल नॉलेज कहाँ से मिलती है हमें? बुक से मिलती है। तो साइंस का एक फीचर क्या है? Theoretical knowledge. सेकेंड, आर्ट का क्या है? आर्ट आती है क्रिएटिविटी के साथ। तो यहाँ पे इन्होंने मेंशन किया है क्रिएटिव एप्लीकेशन को, which is another feature of what? Art. फिर प्रोफेशन की बात करें तो प्रोफेशन में हम बोलते हैं ये सर्विस मोटिव के लिए होता है, और मैंने अभी आपको बताया है social responsibility is what? Your service towards the society. तो एक एक फीचर हो गया ये किसका? प्रोफेशन का, आर्ट का और साइंस का। आप ये भी बोल सकते हो कि बुक वाली चीज़ तो तीनों में आनी चाहिए थी, क्योंकि बुक वाला फीचर तो तीनों में है। साइंस में भी आपको थ्योरेटिकल नॉलेज चाहिए होती है, प्रोफेशन में भी आपको थ्योरेटिकल नॉलेज चाहिए होती है, एज वेल एज आर्ट में भी आपको थ्योरेटिकल नॉलेज चाहिए होती है। बट बच्चा ये देखना कि अगर हम बुक वाली चीज़ आर्ट या प्रोफेशन में मेंशन कर देते तो साइंस का तो कोई फीचर नहीं बचता, नहीं बचता ना। फिर आप क्रिएटिविटी को तो साइंस में ऐड कर नहीं सकते थे और ना ही सोशल मोटिव को साइंस में ऐड कर सकते थे। इसलिए थोड़ा सा ध्यान लगाना और गलत मत करके आना चीज़ों को, सिर्फ एक पॉइंट को नोटिस मत करना, सारे एक पॉइंट को देखना। साइंस की रिक्वायरमेंट बुक की हमने यहाँ पे इसलिए लिखी है क्योंकि इसको हम दूसरी जगह फिट तो कर सकते थे, लेकिन इन चीज़ों को हम साइंस में फिट नहीं कर सकते थे। तो यही आंसर है इस पर्टिकुलर केस स्टडी का। मैं आपको एक बार बता भी देती हूँ। Management as a science, systematic body of knowledge, there is number of books वाली कोटेशन से पता चलती है। प्रैक्टिस और क्रिएटिविटी पे बेस्ड होती है, ये लाइन यहाँ पे आ गई। सर्विस मोटिव होता है प्रोफेशन का, और ये आ गया हमारा यहाँ पे सीएसआर के फॉर्म में। आई होप ये केस स्टडी आपको समझ में आया हो। इसमें थोड़ा सा ध्यान लगाना था, थोड़ा सा दिमाग लगाना था और कॉमन सेंस भी लगानी थी। आई होप इतना सब आप कर लेंगे और जैसे जैसे आप हमारे साथ ये केस स्टडीज़ वाली सीरीज़ देख रहे हैं तो आप सीख भी जाएंगे। ऐसा होगा कि अभी ये फर्स्ट चैप्टर है तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन जब तक हम एंड चैप्टर पे पहुंचेंगे तब तक आप प्रो हो चुके होंगे इस केस में और आप खुद ही आंसर दे रहे होंगे घर पे बैठे बैठे इस चीज़ का। Thank you so much for watching this video. And अगर आपको चाहिए ये केस स्टडी और इसका आंसर तो आप ये ले सकते हैं magnet brains डॉट कॉम से। और अगर आपको किसी भी तरह का डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं highly expected case studies के बारे में। यस, यहाँ पे हम बात करेंगे एक केस स्टडी के बारे में जिसमें है ऋषितोष मुखर्जी। थोड़ा सा फैंसी नेम है, थोड़ा सा डिफिकल्ट नेम है, बट नाम यही रखा है केस स्टडी का। ये बोलते हैं इस इंसान ने has recently joined A M V limited, मतलब इसने एक कंपनी ज्वाइन की है जो कि किस नेचर की है, पब्लिक नेचर की है।
A company manufacturing refrigerator, इसकी कंपनी बनाती है, यही है वो इंसान, क्या नाम है इसका? ऋषितोष मुखर्जी। इसकी कंपनी बनाती है रेफ्रिजरेटर, मतलब फ्रिज बनाने का काम करती है। He found that his department was overstaffed, understaffed, sorry, and other departments were not cooperating with his department. देखिए, हाथ में इतनी सारी फाइल्स लेके बेचारा पुअर इंसान खुद ही सारा काम कर रहा है। इससे आपको इसका दुख समझ में आ रहा होगा। इसका दुख ये था कि जो इसकी कम, इसका जो डिपार्टमेंट था वो अंडर स्टाफ था, मतलब 10 लोगों की रिक्वायरमेंट थी तो 4 लोग काम कर रहे थे, और दूसरे डिपार्टमेंट वाले इनके साथ कोऑपरेट भी नहीं कर रहे थे कि अपना थोड़ा सा काम उन्हें डेलीगेट कर दें। तो ऐसे सिनेरियो में जा रही थी बहुत ज़्यादा problem. Therefore, he ensured that his department has the required number of employees and its operation with this. इसने बोला कि भैया इसको लग रहा है कि इसकी डिपार्टमेंट में है लोगों की कमी और इसे चाहिए और लोग अपने डिपार्टमेंट को स्मूथली काम कराने के लिए। केस बहुत छोटा सा है, केस इतना सा है कि ये जो ऋषितोष मुखर्जी नाम का इंसान है ये एक ऐसे डिपार्टमेंट में काम कर रहा है, ये एक ऐसी कंपनी में काम कर रहा है जो क्या बनाती है, फ्रिज बनाती है, लेकिन ये पर्सनली ऐसे डिपार्टमेंट में काम कर रहा है जहाँ पे ये ओवरबर्डन्ड है, क्योंकि इस डिपार्टमेंट में बहुत सारे लोग ना हो के बहुत कम लोग हैं और रिक्वायर्ड रिक्वायरमेंट बहुत सारे लोगों की है। और ऐसे सिनेरियो में जो बगल वाले सिनेरियो के जो बगल वाले डिपार्टमेंट्स के लोग हैं वो भी इनकी हेल्प नहीं कर रहे हैं। तो इसको रियलाइज़ हुआ कि मुझे मेरे डिपार्टमेंट में चाहिए कुछ और लोग, जिससे क्या होगा, मेरे यहाँ का वर्कलोड थोड़ा सा कम हो जाएगा और मैं भी अच्छा मतलब मेरा डिपार्टमेंट भी स्मूथली वर्क करेगा। अब on the basis of all this आपको कुछ क्वेश्चन के आंसर करने हैं। सबसे पहले this say identify the level at which Rishitosh Mukherjee was working. आपको आइडेंटिफाई करना है इसका लेवल ऑफ मैनेजमेंट। मैं आपको याद दिलाऊं, मैनेजमेंट के तीन लेवल्स होते हैं, top management, middle management and lower management. अगर आपने मेरी वीडियोस देखी हुई हैं तो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि डिपार्टमेंट्स कौन से मैनेजमेंट में होते हैं, कौन से लेवल में होते हैं। तो अगर देखी हुई है तो बताइए ज़रा कौन से में होते हैं, इस वाले लेवल में होते हैं। तो डिपार्टमेंट्स अगर इस लेवल में हैं और इसने खुद ने ही बोल दिया है कि मैं डिपार्टमेंट में काम करता हूँ एक पर्टिकुलर, that means ये कौन से लेवल पे काम कर रहा है, सेकेंड लेवल पे काम कर रहा है, मतलब मिडल मैनेजमेंट में काम कर रहा है। और दूसरा ये एनालाइज भी तो कर रहा है चीज़ों को कि भैया मेरे को यहाँ पे ज़्यादा एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है, नए एम्प्लॉयज़ हायर करने की ज़रूरत है, तो इतना डिसीजन मेकिंग ये कहाँ ले सकते हैं, यहीं ले सकते हैं ना, नीचे वाले लेवल के तो कोई वही नहीं होते, पावर्स एंड पोजिशन ही नहीं होती। तो ये कहाँ से बिलोंग करता है, ये सेकेंड लेवल से बिलोंग करता है। Also state three more functions required to be performed by Rishitosh Mukherjee at this level. कुछ नहीं है, ये तो बहुत स्ट्रेट अवे क्वेश्चन है। ऋषितोष मुखर्जी का चाहे उन्होंने नाम डाल दिया हो, लेकिन इनडायरेक्टली ये आपसे पूछ रहे हैं कि मिडिल लेवल के किन्हीं भी तीन फंक्शन पे थोड़ी सी रोशनी डालिए। तो ये तो हमने बहुत बार पढ़ा हुआ है, नहीं पढ़ा है तो मैं आपको एक बार उसके फंक्शंस की जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो एक जो लिंक है, जो वीडियो बनी हुई है उसका लिंक डलवा दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। यहाँ हम हल्के में देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। Functions required to be performed by Rishitosh Mukherjee. Interpretation of policies framed by the top management. Top management ने जो पॉलिसीज बनाई हैं उनको इंटरप्रेट करना और किसको बताना, लोअर मैनेजमेंट को बताना। सेकंड बोलते हैं organising the activities of their department. अपने डिपार्टमेंट की जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको ऑर्गेनाइज करने की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं ना कहीं इसी के कंधों पे है। फाइंडिंग आउट और recruiting, selecting and appointing the required employees. इसने तो खुद ही बोल दिया था कि मेरे स्टाफ, मेरे डिपार्टमेंट में तो लोगों की कमी है और ज़्यादा लोगों को अपॉइंट करना पड़ेगा ताकि मेरा डिपार्टमेंट स्मूथली वर्क करे। तो काइंड ऑफ रिक्रूटमेंट का ड्यूटी भी किसका होता है, मिडिल लेवल मैनेजमेंट का ही होता है। ये था हमारा आंसर इस पर्टिकुलर केस स्टडी का। ये केस स्टडी भी अच्छी थी क्योंकि यहाँ पे भी फाइंड आउट करने में हो सकता है आप गलती कर दें। अब आप एक बात समझिएगा यहाँ पे, देखिए अगर आप ये लेवल का आंसर ढंग से नहीं कर पाए ना, ठीक नहीं किया ना आपने, मान लो आपने गलती से यहाँ पे टॉप मैनेजमेंट लिख दिया होता तो आप फंक्शंस में भी गलती कर देते, आप फंक्शंस भी टॉप लेवल के समझा के साइड हो जाते और आपका आंसर पूरा का पूरा गलत हो जाता। तो केस स्टडी को सॉल्व करते हुए काफ़ी सारे एस्पेक्ट देखने पड़ते हैं, देख लीजिएगा। जैसे मैंने यहाँ पे कौन सा एस्पेक्ट पकड़ा था कि डिपार्टमेंट, और डिपार्टमेंट कौन से लेवल में होते थे, मिडिल लेवल में होते थे। तो ऐसी चीज़ें आपको पकड़नी पड़ती हैं केस स्टडी में, तभी केस स्टडी सॉल्व हो पाती हैं, अदरवाइज नहीं कर पाते हैं। तो गलती मत कीजिएगा, थोड़ा सा दिमाग स्मार्टनेस दिखाइएगा अपने पास, और कुछ नहीं है। Thank you for watching this video. और अगर आपको केस स्टडी और इसके आंसर्स चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम से जाके आप ले सकते हैं, और अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you.
Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal और इस Video में हम पढ़ने जा रहे हैं एक और केस स्टडी के बारे में। यस, एक और केस स्टडी, और ये किसके बारे में है? ये बोलते हैं the marketing manager of Alpha Limited fixed the target for all the sales executive and gave them all the possible authority to achieve it. यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं जो अपन मार्क करेंगे, जैसे कि इन्होंने बोला अल्फा लिमिटेड जो है इन्होंने फिक्स किए हैं टारगेट किसके लिए, अपने सारे सेल्स एग्जीक्यूटिव्स के लिए, और उसके बाद उन्हें दे दी अथॉरिटी कि भैया इन्हें अचीव करो, हाथ जोड़ो, पैर पकड़ो, जो मर्जी करो, आपको इन टारगेट्स को क्या करना है, अचीव करना है। They were asked to submit to him their performance report at the end of the month. जो हमारा मेन मार्केटिंग मैनेजर था उसको क्या करना था, बाकी सब लोगों को रिपोर्ट सबमिट करनी थी। कब कब करनी थी, मंथ के एंड में करनी थी। All of them did the same, सबने वही काम किया जो मार्केटिंग मैनेजर ने उन्हें बोलने के लिए किया था। On the receipt of the report the expected and actual results of the sales executive were compared. On this basis future course of action was decided. जो उनके एक्चुअल और उनके एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स थे, मतलब हमने जब उनके लिए कुछ फैसले लिए तो ये उनके टारगेट्स हो गए, और अब हम उनके देख रहे हैं कि उन्होंने कितने टारगेट्स अचीव किए हैं। दोनों को हमने बैठ के क्या किया, कंपेयर किया। फिर ये बोलते हैं and also wrote in their report the expectations of the customer from the company. The majority of them had written that they wanted the company to cooperate in the construction of Dharamshala going in the city. सब मतलब सबको बोला गया है कि आप बताइए कि कंपनी मतलब जो हमारे कस्टमर्स हैं उनकी हमारी कंपनी से क्या एक्सपेक्टेशन है। तो मैक्सिमम लोगों ने अपने रिपोर्ट में लिखा था, क्योंकि ये डायरेक्टली लिंक्ड है। देखिए कंपनी यहाँ पे है, सेल्स एग्जीक्यूटिव यहाँ पे, और वही डायरेक्टली किससे बात करते हैं, कस्टमर से बात करते हैं। तो कस्टमर की एक्सपेक्टेशंस क्या थी कि कंपनी धर्मशाला के काम में क्या करे, इन्वॉल्व हो। The marketing manager placed this demand before the board of director, this was happily accepted. ये बोलते हैं कि भैया सेम डिमांड जो कि कस्टमर्स की थी, जो कि इसे थ्रू अपने सेल्स एग्जीक्यूटिव पता लगी थी, इसने रखी बीओडी के सामने और बीओडी ने बोला चलो कोई बात नहीं, जो कस्टमर चाहते हैं वो कर दीजिए। अब यहाँ पे हमें फंक्शंस को आइडेंटिफाई करना है मैनेजमेंट के। अब मैं आपको रिमाइंड कराती हूँ फंक्शंस कौन-कौन से हैं। फंक्शंस हमारे हैं प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, हमारे स्टाफिंग और कंट्रोलिंग। आगे पीछे हो गया थोड़ा सा। तो मतलब ये हमारे पांच फंक्शंस हैं। अब हमें इस पूरे पैराग्राफ से हमारे फंक्शंस क्या करने हैं, निकालने हैं। तो मैं आपको हिंट देते हुए कुछ चीज़ें अंडरलाइन कर रही हूँ, आप बताइएगा ये कौन से फंक्शन से रिलेट करती है। फर्स्ट हमारा है फिक्स्ड द टारगेट।
टारगेट फिक्स किया गया, कंपेयर्ड एक्चुअल और रिजल्ट जो हमारा फाइनल था वो क्या किया गया, कंपेयर किया गया, और decided future course of action. तीसरा, तीन फंक्शंस इन तीन पॉइंट्स में छुपे हुए हैं। सोच लीजिए दिमाग में वो कौन से फंक्शन होंगे जिनसे ये एसोसिएटेड हैं। दो सेकेंड वीडियो को पॉज कर लीजिए, अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए और उसके बाद वीडियो प्ले करके देख लीजिए क्या आपका आंसर सही था या गलत था। सी, आई होप आपने अपना आंसर लिख दिया अभी तक। अब मैं इसका आंसर बताने जा रही हूँ। फिक्स द टारगेट मतलब हर एक इंडिविजुअल को आपने उसके टारगेट दे दिए, तो कहीं ना कहीं आपने वर्क को डिवाइड किया है। और जब हम वर्क को डिवाइड करते हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं ऑर्गेनाइजिंग। तो हमारा ये फर्स्ट वाला is function of organising. Second है, हमने एक्चुअल को हमारे एक्सपेक्टेड के साथ क्या किया, कंपेयर किया। और ये हम कब करते हैं, बिल्कुल एंड में करते हैं, जब हम प्लान्ड और जो एक्चुअल है दोनों को कंपेयर करके डेविएशन फाइंड करते हैं। और ये होता है कहाँ पे, कंट्रोलिंग में। ये होता है कहाँ पे, कंट्रोलिंग में। तो हमारा सेकंड वाला आंसर है कंट्रोलिंग। थर्ड पे देखा जाए तो लिखा हुआ है decided future course of action, मतलब फ्यूचर की प्लानिंग अभी से कर लिया आपने, तो ये क्या है हमारा प्लानिंग है। तो थर्ड हमारा फंक्शन कौन सा हुआ यहाँ पे, प्लानिंग। ये केस स्टडी भी थोड़ी सी ट्विस्टेड थी। अगर आपको फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट नहीं याद आए, अगर आपको रिलेट करना नहीं याद आया, तो यहाँ पे आप कहीं ना कहीं पीछे छूट सकते हैं। इसलिए समझदारी यही होगी कि जब भी केस स्टडी कर रहे हैं दिमाग खोल के आप आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। आई होप आपको ये केस स्टडी समझ में आई होगी और जो आंसर आपने एक्सपेक्ट किए होंगे वही आपको मिले होंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और अगर आपको इस पर्टिकुलर केस स्टडी और इसके आंसर चाहिए तो वो आप ले सकते हैं हमारे ऑफिशियल वेबसाइट से, दैट इज़ हमारा magnet brains डॉट कॉम। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये आपका आंसर आपके सामने है। आई होप आपको पूरी अच्छी तरह से ये समझ आ गया है। Thank you. Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C S Payal और इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक और केस स्टडी के बारे में।
सी, ये केस स्टडी दूसरों से इसलिए अलग है क्योंकि ये उस पोर्शन से रिलेट करती है जो आपके चैप्टर का सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, सब, सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है। सो बेसिकली इस नेचर की केस स्टडी आप बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हैं अपने क्वेश्चन पेपर में, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट पे ज़रूर फोकस किया जाता है बाय एग्जामिनर। आइए बात करते हैं किस नेचर की केस स्टडी है। The management of Amira Limited strongly believes that the members of the organization should work towards the common organizational goal. ये एक कंपनी है जिसकी मैनेजमेंट को ऐसा फील होता है कि जो लोग हैं हमारे यहाँ पे उन्हें कंपनी के बारे में सोचना चाहिए, कंपनी के हित के बारे में सोचना चाहिए, कंपनी के कॉमन गोल के बारे में सोचना चाहिए। This requires team work and integration of efforts of all individual departments and specialists. ये बोलते हैं इसके लिए लगेगा हर एक डिपार्टमेंट और हर एक स्पेशलिस्ट के एफर्ट्स के बीच में इंटीग्रेशन हो। This is because all of the individuals and departments depend on each other for information and resources to perform their respective function. ये बोलते हैं इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि हर एक डिपार्टमेंट ना कहीं ना कहीं एक दूसरे पे डिपेंड करता है, चाहे वो रिसोर्सेज के लिए डिपेंड करे, चाहे वो इंफॉर्मेशन के लिए करे या फिर किसी और चीज़ के लिए करे। तो basically what they are trying to say is कि एक मतलब जो इस कंपनी की मैनेजमेंट है उनका मानना है कि सबको ऑर्गेनाइजेशनल गोल की तरफ चलना चाहिए, साथ में चलना चाहिए, और जब साथ में चलना होगा तो हर एक डिपार्टमेंट को आपस में मिलजुल के काम करना पड़ेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं एक डिपार्टमेंट दूसरे पे डिपेंडेंट होता है, चाहे वो डेटा के लिए हो या फिर रिसोर्सेज के लिए हो। फिर they say time at the same time it should enable all its members to grow and develop. और ये बोलता है कि भैया एट द सेम टाइम इसे क्या कोशिश करनी चाहिए कि इसके सारे मेंबर्स क्या करें, ग्रो करें और डेवलप करें। मतलब इन्होंने इंडिविजुअल इंटरेस्ट के बारे में भी सोच लिया और ऑर्गेनाइजेशनल इंटरेस्ट के बारे में भी सोच लिया। Thus there is a need to harmonize, harmonize individual goals and organizational goals. ये बोलते हैं इसके लिए ज़रूरी है हम हार्मोनाइज करें इंडिविजुअल गोल्स को और ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स को। अब यहाँ पे हमें बताना है कि वो कौन सी कॉन्सेप्ट है मैनेजमेंट की जो इस पर्टिकुलर केस स्टडी में डील की गई है। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, थोड़ा सा दिमाग लगाइए। जब मैं ये कॉन्सेप्ट की वीडियोस बना रही थी, जब मैं आपको पढ़ा रही थी ये कॉन्सेप्ट, उस टाइम भी मैंने आप लोगों को बोला था ये बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। When it comes to planning, organizing, directing, controlling, ये सारी चीज़ें एक एक फंक्शन है, लेकिन मैनेजमेंट का एसेंस छुपा हुआ है यहाँ पे।
अब इतना बड़ा हिंट मैंने आपको दे दिया है तो दो सेकंड के लिए वीडियो पॉज कर दीजिए और अपना आंसर जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, वरना अपने दिमाग में ही सोच लीजिए क्या हो सकता है इसका पॉसिबल आंसर। I hope आपके दिमाग में आ गया होगा क्या होता है। मैं आपको आपके यहाँ पे आंसर बता देती हूँ। Answer is coordination. Management का एसेंस क्या होता है? कोऑर्डिनेशन होता है। कोऑर्डिनेशन में ही तो हम बात करते हैं, हर एक डिपार्टमेंट को मिलके चलने की ज़रूरत है, हर एक को साथ चलने की ज़रूरत है, तो वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। Then they say state any three features of the concept identified in the above para, which is a very easy question. आपको कोऑर्डिनेशन के बस तीन फीचर के बारे में ही तो बताना है। देखिए ये तो वैसे ऑलरेडी हमने पढ़ा हुआ है, चाहिए तो मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक डलवा दूंगी जो कि उसी से रिलेट करेगा, बट यहाँ पे हम बात कर ही लेते हैं एक बार। Coordination integrates integrates group efforts. Coordination क्या करता है? ग्रुप एफर्ट्स को इंटीग्रेट करता है, साथ में लाने का काम करता है। Second, ensures unity of efforts. सब लोग साथ मिलके एक दूसरे का हाथ बढ़ाएं ताकि ऑर्गेनाइजेशनल गोल अचीव हो जाए। और it's a continuous function. Coordination एक बार जो चलना शुरू होता है तो वो रुकता नहीं है, वो चलता जाता है, चलता जाता है और चलता ही जाता है। सो ये हैं तीन फीचर्स कोऑर्डिनेशन के। अब आपका एक क्वेश्चन होना चाहिए कि मैम आंसर में आपने सिर्फ फीचर्स का नाम लिखा है, उन्हें एक्सप्लेन क्यों नहीं किया है? तो बेटा क्वेश्चन पे आ जाइए वापस। ये क्या बोल रहे हैं? स्टेट एनी थ्री फीचर्स। ये सिर्फ आपसे नाम पूछना चाह रहे हैं। एक और चीज यहाँ से निकल के आती है कि जब भी आप आंसर कर रहे होंगे ना, याद रखिएगा वो क्वेश्चन में आपसे पूछ क्या रहे हैं। If they are saying explain any three features, तो आपको नाम नहीं लिखना, साथ में उसका एक्सप्लेनेशन भी लिखना है। लेकिन when it comes to state any three feature, तो you just have to state, that's it, no explanation is required at that time. So इस तरह से सॉल्व किए जाते हैं क्वेश्चन। मैं आपको बीच में कुछ कुछ टिप्स दे देती हूँ, कोई कंबाइंड वीडियो नहीं बनाई है इसके लिए कि अलग से आपको राइटिंग स्किल सिखाऊं, लेकिन जो भी मैं वीडियोस में टिप्स देती हूँ वो आप अपने आंसर में अगर इनकॉर्पोरेट करेंगे तो आपका आंसर बहुत अच्छा बनेगा। I hope आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, और अगर आपको केस स्टडी और उसका आंसर चाहिए तो magnet brains डॉट कॉम पे जाके आप ये पर्टिकुलर केस स्टडी ले सकते हैं। और इसके अलावा अगर मान लीजिए आपको कोई भी चीज़ के रिगार्डिंग कोई सजेशन देना है अपना, या कुछ और केस स्टडी के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट है, तो वो भी आप कहीं ना कहीं कमेंट सेक्शन में लिख के हमसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.